हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 10T के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को एक बात बताना चाहूँगा कि यहाँ पे Redmi Note 10T आप लोग अगर यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे हम एक ही तरीके से कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं, वो भी तरीका है मैनुअल। ओके, एक डाउट मैं आप लोग का सबसे पहले यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि यहाँ पे काफ़ी सारे फ़ोनों में क्या होता है कि गूगल डायलर में हमें कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिलता है, बट अफसोस की बात यह है कि इस डिवाइस में आप लोग को गूगल डायलर में कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को नहीं मिलता। ओके, एंड यहाँ से तो हम ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, बट हाँ हम अपने फ़ोन में मैनुअल तरीके से कॉल को रिकॉर्ड कर सकते। उसके लिए क्या करना होगा, मैं आप लोग को एक पिक के माध्यम से यहाँ पे बताना चाहता हूँ। देखिए, जैसे आप लोग किसी व्यक्ति को कॉल करेंगे तो उस टाइम पे आप लोग के फ़ोन का जो कॉलिंग का इंटरफेस रहेगा कुछ इस टाइप का शो करेगा। ओके, यहीं पे जब क्या होगा कि जैसे ही अगला व्यक्ति कॉल को रिसीव करेगा, यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिलेगा एंड वहाँ से आप लोग कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं मैनुअल तरीके से। ओके, तो यहाँ पे हमें मैनुअल तरीका मिलता है कॉल को रिकॉर्ड करने के लिए, तो यहाँ से हम कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओके, एंड अगर कुछ डाउट रहता है तो आप लोग हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.